दोस्तों, mahindra इंडिया की लेटेस्ट पेशकश ऑल न्यू जनरेशन स्कॉर्पियो को लेके हम सभी बहुत ज्यादा एक्साइटेड हैं। हम सभी देख रहे हैं कि mahindra अपनी न्यू जनरेशन स्कॉर्पियो एन में वो सारे फीचर्स ऑफर कर रही है जो कि एक मॉडर्न suv में होने चाहिए। पावरफुल डिजाइन है, सुपर पावरफुल डीजल और पेट्रोल इंजन का ऑफर है, मैनुअल और ऑटोमेटिक दोनों ऑफर किए गए हैं, सुपर स्पेशियस कैबिन दिया गया है, सुपर प्रीमियम इंटीरियर्स दिए गए हैं, लेटेस्ट से लेटेस्ट आपको फीचर्स ऑफर करे गए हैं। लेकिन आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि mahindra अपना अगला लॉन्च क्या करने वाला है। अब मैं आपको बताता चलूं कि mahindra अपनी बोलेरो नियो इसका प्लस एडिशन इंडिया में लॉन्च करने वाला है, जो कि एक 9 सीटर एमयूवी होने वाली है। एक तरीके से आप इसको suv भी कह सकते हैं या फिर आप इसे मल्टी यूटिलिटी व्हीकल कह सकते हैं। बहुत ज़्यादा शानदार ऑफरिंग होगी। इंजन ऑप्शंस की बात करें तो वही सेम इंजन है जो कि आपको स्कॉर्पियो में मिलने वाला है, यानी कि 2.2 M Hawk 4 cylinder diesel engine. जो अभी आपको बोलेरो नियो में इंजन मिलता है वो 1.5 लीटर डीजल इंजन है, लेकिन वो केवल 3 सिलेंडर है। यानी कि mahindra बिल्कुल आ चुकी है इंडिया में, एक नया गेम बनाने वाली है, पूरे सेगमेंट को हिलाने वाली है। सब कुछ देखेंगे। अब बोलेरो नियो जैसी गाड़ी में जब आपको थार का इंजन मिल जाएगा, जी हाँ, जो थार में आपको 2.2 एम हॉक डीजल इंजन मिलता है वही स्कॉर्पियो में भी जा रहा है, वही X U V seven double O में भी गया था। अब यही बात है कि ट्यूनिंग का डिफरेंस है, लेकिन इंजन और उसका पूरा आर्किटेक्चर सब कुछ सिमिलर है, सिर्फ ट्यूनिंग का डिफरेंस है, पावर फिगर में डिफरेंस है, लेकिन जो ड्राइवेबिलिटी है, जो रिलायबिलिटी है और एक जो सॉलिड फील है ना, वही सेम आने वाली है। सब कुछ जानेंगे। वो mahindra thar में जो आपको डीजल इंजन ऑफर किया जाता है 2.2 एम हॉक डीजल इंजन, ये पावर फिगर ऑफर करता है 130 हॉर्स पावर के और 300 एनएम का मैक्सिमम टॉर्क है। लेकिन जो बात हो रही है बोलेरो neo plus की, जैसे कि ये बोलेरो नियो से ही एक तरीके की इसकी लॉन्ग एडिशन कह सकते हैं या फिर इसका लॉन्ग अवतार कह सकते हैं, तो समझते हैं क्या परफॉर्मेंस देगा, क्या एक तरीके से इसकी लेंथ आने वाली है, या फिर आपके लिए एक प्रैक्टिकल बाई बन पाएगी जो लोग स्कॉर्पियो लेना चाहते हैं। क्योंकि देखिए स्कॉर्पियो का जो बजट है वो 15 लाख से लेकर 25 लाख के बीच में है, यानी कि अगर आप चाहते हैं कि 15 लाख से नीचे एक सेंसिबल ऑप्शन आपको मिले, पावरफुल वही ऑप्शन हो जो आपको थार का इंजन स्कॉर्पियो में भी जाने वाला है, थोड़ा बहुत पावर का डिफरेंस है, टॉर्क का डिफरेंस है, लेकिन मेन बात वो हो रही है कि 2.2 एम हॉक हमें मिल जाए। तो यहाँ पर क्या जो बोलेरो neo plus है वो थार को एक तरीके से या कहूँ कि स्कॉर्पियो को रिप्लेस कर पाएगी या फिर वही जो एक फील फैक्टर है वो आपको दे पाएगी। तो सबसे पहले समझते हैं कि जो बोलेरो नियो है वो क्या चीज़ है। बोलेरो नियो एक तरीके से कॉम्पैक्ट suv सेगमेंट की गाड़ी है, 4 मीटर से नीचे इसकी लंबाई है, 3995 मिलीमीटर इसकी लंबाई रहती है। चौड़ाई की बात की जाए तो 1795 मिलीमीटर है और 18 से 17 मिलीमीटर इस गाड़ी की ऊंचाई रहती है। तो अगर आप समझेंगे जो नई बोलेरो neo plus आ रही है इसकी लंबाई होगी double four double zero millimetre, यानी कि करीब 400 मिलीमीटर ज़्यादा लंबी है ये आपकी बोलेरो नियो से, यानी कि ये किया सेल्टॉस और हुंडई क्रेटा से भी ज़्यादा लंबी गाड़ी है। अब अगर आप इसे कंपेयर करेंगे स्कॉर्पियो एन के साथ तो जो स्कॉर्पियो एन है वो काफ़ी ज़्यादा लंबी गाड़ी है। अगर आप सीधे इसकी लंबाई के फिगर को समझने की कोशिश करेंगे तो स्कॉर्पियो एन की जो लंबाई आ रही है यह है 4662 मिलीमीटर, यानी कि 4600 मिलीमीटर की रेंज में है। वहीं X U V seven double O ये भी छियालीस सौ से थोड़ा सा बढ़ के सैंतालीस सौ की ओर जा रही है, 4695 मिलीमीटर है। लेकिन जो आपकी neo plus है ये रह रही है चवालीस सौ मिलीमीटर की रेंज में। तो काफ़ी डिफरेंसेस तो है, ऐसा नहीं है कि आप neo plus को साइड में रख दीजिए और स्कॉर्पियो एन को रख देंगे तो आपको सेम सेम लगेगा। स्कॉर्पियो एन बहुत बड़ी गाड़ी है, X U V seven double O भी बहुत बड़ी गाड़ी है, लेकिन हाँ जो लोग नियो ले रहे थे अभी तक उनके पास बहुत अच्छा ऑप्शन हो जाएगा कि वो सीधे सीधे स्विच कर सकते हैं neo plus में, जिसका बजट थोड़ा और एक्सटेंड करने का मूड है। तो यहाँ पर जो सबसे बढ़िया फैक्टर मिलेगा वो है बड़ी और लंबी गाड़ी का। अब mahindra ने एक चीज़ और करी है कि इसमें जो इंजन मैंने कहा कि बहुत बड़ा अपग्रेड आ रहा है, जो पहले आपको 1.5 एम हॉक मिलता था, जो कि तीन सिलेंडर का डीजल इंजन है, परफॉर्मेंस में कोई कमी नहीं थी। ये इंजन आपको पुरानी बोलेरो में भी मिलता है। अगर आप देखिए वो 75 हॉर्स पावर था, लेकिन यहाँ पर जब T U V three double O आई थी उसमें 100 हॉर्स पावर कर दिया था। लेकिन अब आ रहा है थार वाला इंजन जो कि 2.2 एम हॉक है, 130 bhp बना देता है थार के मामले में। वहीं अगर आप देखेंगे X U V seven double O उसमें और ज़्यादा बी एच पी देता है। वहीं जो स्कॉर्पियो एन है उसमें करीब डेढ़ सौ से ज़्यादा बी एच पी दे रहा है। लेकिन यहाँ पर neo plus में प्राइस को थोड़ा सा कंट्रोल करने के लिए इसके इंजन के पावर फिगर को डीट्यून किया जाएगा, 130 नहीं देगा थार वाले। पावर फिगर में दो मामले आएंगे, एक है पावर मोड वाली और एक है इकोनॉमी मोड। अगर आप इसको पावर मोड में यूज़ करते हैं तो यहाँ पर ये आपको 118 हॉर्स पावर देगा, 118 एच पी। अब मैंने कहा कि जो पहली नियो है उसमें 100 हॉर्स पावर पहले से आता है और 260 एन एम का टॉर्क देता है, लेकिन केवल तीन सिलेंडर इंजन है और 1500 सीसी है। ये 2.2 लीटर का डीजल इंजन आपको 118 हॉर्स पावर देगा मैक्सिमम पावर मोड में, और उसी के साथ करीब 300 एन एम का ही मैक्सिमम टॉर्क देगा, जो कि काफ़ी अच्छा है। अब ये गाड़ी में कोई भी फोर बाई फोर का ऑप्शन तो नहीं मिलता है, लेकिन पीछे मैंने आपको दिखाया अभी कि ये रियर व्हील ड्राइव गाड़ी है और एकमात्र कॉम्पैक्ट suv सेगमेंट में भी जब ये आ रही थी तो बहुत अच्छा ऑप्शन था, जिसमें थोड़े बहुत मॉडर्न फीचर्स भी मिलेंगे, ये सब कुछ है। तो लंबाई में हमने समझा कि इसकी लंबाई को करीब 400 मिलीमीटर बढ़ाया जाएगा, लेकिन थोड़ा सा सरप्राइजिंग बात यह है कि इसकी चौड़ाई में कोई भी फेरबदल नहीं किया जाएगा। 1795 मिलीमीटर अभी भी बरकरार है और जो नियो है उसमें भी है। उसी के साथ अगर आप हाइट की बात करेंगे तो हाइट में 5 मिलीमीटर ये गाड़ी थोड़ी सी ज़्यादा ऊंची होगी, तो वो सस्पेंशन और उन सारी चीज़ों का मामला है, लेकिन उससे कोई बड़ी दिक्कत नहीं है। ये तो बात रही इसकी लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई की। आप समझते हैं गाड़ी में जो पूरा सीटिंग कंफर्ट है और क्या कुछ रहेगा, जो की फॉर्म में आपको दिखा रहा हूँ ये बिल्कुल सेम है। नियो ले लीजिए, थार ले लीजिए या फिर जो स्कॉर्पियो है, उन सब में लगभग लगभग सिमिलर ही आपको सब कुछ मिलने वाला है। उसी के साथ देखेंगे ना, ये जो नियो है ये आपको केवल सेवन सीटर ऑप्शन देती है और चार मीटर से थोड़ी छोटी गाड़ी है, three double nine five millimetre की। अगर आप ग्राउंड क्लियरेंस की बात करें तो 180 मिलीमीटर का ग्राउंड क्लियरेंस इस गाड़ी का है, वहीं स्कॉर्पियो एन का 200 मिलीमीटर की रेंज में है और जो neo plus आने वाली है वो भी 180 का ही आपको ऑफर करेगी, कोई डिफरेंस नहीं है। लेकिन जो थार वाला लेवल है वो ये मैच नहीं करेंगे क्योंकि गाड़ी की लंबाई बहुत ज़्यादा है, चौवालीस सौ मिलीमीटर है, तो इतनी ज़्यादा ग्राउंड क्लियरेंस में गाड़ी की जो स्टेबिलिटी है वो बहुत ज़्यादा कॉम्प्रोमाइज़ हो जाती है। आप समझते हैं इस गाड़ी में आपको सीटिंग में क्या क्या कॉन्फ़िगरेशन मिलेगा। तो जब सेवन सीटर थी तब तो बहुत सिंपल सा था कि आपको two plus three plus two का ऑप्शन मिलता था, पीछे सिर्फ दो लोग बैठेंगे, बीच में तीन और आगे भी दो लोग। तो अब अगर आप नाइन सीटर ऑप्शन लेते हैं, जो कि इसका सबसे ज़्यादा मैं कहूँ कि टेम्पटिंग डील बन रही है, क्योंकि इंडिया में ज़्यादातर आपने देखा कि सेवन सीटर तक सब निपट जाते थे। यहाँ पर आपको two plus three plus two plus two का ऑप्शन मिलेगा, वो साइड फेसिंग सीट्स रहेगी, तो उतना अगर आपको यूटिलाइजेशन लगता है तो सही है। बाकी ये जो मैं आपको सारे फंक्शन दिखा रहा हूँ सब कुछ सेम रहेगा, कोई डिफरेंस नहीं है। इसमें आपको जो इंजन स्टार्ट स्टॉप का फंक्शन है वो मिलता ही रहता है, उसी के साथ जो की का सारा फंक्शन है वो बिल्कुल सिमिलर है। साथ ही आप जो ओ आर वी एम है उसको भी कंट्रोल कर सकते हैं। ये जो आप सारा ड्राइवर एम आई डी देख रहे हैं ये भी सब कुछ सेम है, कोई दिक्कत नहीं है। गाड़ी में क्रूज कंट्रोल मिल जाता है, उसी के साथ जो प्लास्टिक क्वालिटी है वो भी काफ़ी फाइन दी है। डुअल टोन पूरा इंटीरियर का थीम है, स्टीयरिंग की जो पोजीशन है वो भी काफ़ी शानदार है। हाँ, जो क्रूज कंट्रोल है जब आप हाईवे में इसे चलाएंगे बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहता है। इवन जो इसका 1.5 एम हॉक है वो भी बहुत सपोर्टिव है, अगर आप इसे हाईवे में चलाते हैं वहाँ पर भी कोई दिक्कत नहीं है। आप समझते हैं कि इंजन में क्या क्या मेन मेन चेंजेस किए गए। ये तो बात रही यूटिलिटीज़ की, इसमें कोई फेरबदल नहीं है, क्योंकि देखिए गाड़ी की अगर चौड़ाई नहीं बढ़ रही है तो कैबिन में ना शोल्डर रूम में कोई दिक्कत आएगी, ना फिर हेडरूम में कोई परेशानी आनी है, सिर्फ गाड़ी की लंबाई बढ़ेगी। एक तरीके से आप समझिए कि इसमें दो सीट्स को एक्स्ट्रा लगाने के लिए थोड़ा और पीछे से शिफ्ट कर दिया गया, बस वही कुछ है। बाकी पूरा स्पेस देखिए, जो पूरा एक व्यू मिलता है वो सबको सिमिलर है। एक फैमिली कार के हिसाब से ठीक ठाक परफॉर्मेंस आपको ये अभी भी देती है, लेकिन बस mahindra वही करना चाहती है कि थोड़ा सा ना कंपटीशन को और ज़्यादा टाइट करना चाहती है, तो इसीलिए अब इस इंजन को हटा के जो कि 1.5 एम हॉक है, केवल थ्री सिलेंडर है, थोड़ा सा मतलब उतना ज़्यादा रिफाइंड फील नहीं होता है, उतना ज़्यादा लो एंड में आपको परफॉर्मेंस नहीं दे पाता है। नॉर्मल ड्राइविंग के लिए ठीक है, लेकिन अब देखिए रियर व्हील ड्राइव गाड़ी है तो थोड़ी परफॉर्मेंस चाहिए, तो वहाँ पर आपको 2.2 एम हॉक का इंजन ऑप्शन मिलेगा। मैं कहूँ कि 118 बी एच पी भी काफ़ी लोगों को कमी लगने वाली है, लेकिन जब 300 एन एम का टॉर्क इसमें मिलेगा तो वो काफ़ी मैं कहूँगा यूज़फुल फील होने वाला है। बाकी गाड़ी की लंबाई चौड़ाई में भी हम देखें ना तो लंबाई में भी स्कॉर्पियो से बहुत छोटी रहेगी। उसी के साथ अगर आप स्कॉर्पियो की जो नई चौड़ाई आई हुई है एक तरीके से बहुत ज़्यादा है, 1917 मिलीमीटर की चौड़ाई है, और इस गाड़ी की ये चौड़ाई है सत्रह सौ पिचानबे मिलीमीटर की, यानी कि वहाँ पर भी बहुत बड़ा डिफरेंस है। तो एक तरीके से मैं कहूँ कि ठीक ठाक ऑप्शन है। अब अगर आप प्राइस की भी बात करेंगे तो ये गाड़ी 10 से लेके 12 लाख की रेंज में आएगी। अब अगर आप वहीं देखेंगे जो आपकी स्कॉर्पियो एन है इससे करीब 1 से 2 लाख रुपए ज़्यादा एक्सपेंसिव होगी। तो अगर आपके लिए ये ठीक ठाक सा ऑप्शन रह रहा है तो आप इसको ज़रूर कंसिडर कर सकते हैं। बाकी mahindra ने इसमें कोई भी कमी नहीं छोड़नी है। अगर आप इसकी रगड़नेस की बात करें या फिर सस्पेंशन जिस तरीके से ख़राब रास्तों को हैंडल कर पाएंगे, या फिर इसकी एयर कूलिंग की बात करेंगे, या फिर जो गाड़ी का पूरा बोर्ड कैरेक्टर है वो पहले ही ठीक ठाक था, लेकिन जब टी यू वी थ्री डबल थी तब उतनी ज़्यादा इसकी सेल्स नहीं आ पाती थी। लेकिन जब से बोलेरो नियो एक तरीके से इसमें आया है तब से लोगों का मानना है कि एक तरीके से इसकी जो मार्केट में अपनी एक पहचान है ज़्यादा बड़ी है। जब इसका नया लॉन्च एक तरीके से फेसलिफ्ट भी आया हुआ है तो लोग पसंद भी कर रहे हैं इसे। लेकिन लोगों ने यही कहा है कि mahindra ने सिर्फ नाम चेंज कर दिया, उतना बड़े चेंजेस नहीं ला पाई। तो वहाँ पर अब समझ आएगा कि mahindra इंजन अगर अपडेट कर रही है तो वो काफ़ी अच्छी बात है।
उसी के साथ इस गाड़ी में केवल अभी पंद्रह इंच के अलॉय आते हैं, तो mahindra अगर इसमें सोलह इंच के अलॉय लाए तो और बेटर ऑप्शन है। बाकी सीट्स का मैं भी आपको जो दिखा रहा हूँ, बीच में तीन लोगों की सीटिंग ऑप्शन है। अब जब नाइन सीटर आ जाए तब भी वही रहने वाली है, बीच में तो थ्री सीटर बरकरार रहेगी, लेकिन ये जो सेवन सीटर का ऑप्शन है ना, यहाँ पर जो लोग केवल सेवन सीटर ले ले उनके लिए बूट मिल जाएगा, लेकिन जो नाइन सीटर लेते हैं उनके लिए पीछे दो और सीटें आ जाएंगी। बस इतना ही अंतर रहने वाला। एक तरीके से जो फोर्स अपनी ट्रैक्स क्रूजर के साथ करता है कुछ तरीके से वैसा ही कुछ होने वाला है। बाकी जो लॉन्च की बात की जाए तो अगस्त 2022 तक माना जा रहा है कि ये मार्केट में आ जाएगी, लेकिन जो स्कॉर्पियो है पहले उसकी बारी है। इससे एक फ़ायदा और होगा कि इस गाड़ी को जो एक तरीके से मैं कहूँ कि ज़्यादा लोग की पहचान में भी नहीं है, तो अगर आपको ऐसी कुछ गाड़ी चाहिए जो बिल्कुल प्रैक्टिकल हो, पॉइंट टू पॉइंट हो और एक तरीके से वैल्यू फॉर मनी भी साबित होती हो, तो ये आपके लिए सही सा ऑप्शन हो सकता है। अब इसमें अगर आप वैसे फीचर ढूंढेंगे कि जैसे स्कॉर्पियो में सनरूफ मिल रही है या फिर थोड़ा सा एलईडी हेडलैम्प्स और ये चीज़ें, वो इसमें नहीं होगी। सिर्फ यही है कि अभी जैसे पंद्रह इंच के अलॉय है वो बाद में सोलह इंच के कर दे कंपनी, बाकी जो ग्राउंड क्लियरेंस है वो सब कुछ सेम है। इवन इतना ज़्यादा सरप्राइजिंग है कि जो इसका व्हील बेस है वो अभी भी छब्बीस सौ अस्सी ही मिलीमीटर बरकरार रहेगा। तो आप ये सोच सकते हैं कि इसमें आपको थोड़ा बहुत वैसा ही फील आएगा जैसे कि आपको एम जी हेक्टर और हेक्टर प्लस को देख के आता है, यानी कि पीछे से थोड़ा सा एक्सटेंडेड बूट है। तो बस mahindra का यही काम है कि बहुत बढ़िया बढ़िया तरीके से जो कंपटीशन है उसको अपनी दमदार suv से कम्पीट देना। थार देख लीजिए, कोई कंपटीशन नहीं है, स्कॉर्पियो एन आने वाली है, कोई कंपटीशन नहीं होगा। तो जो एक तरीके से bolero neo plus है वो ऐसी गाड़ियों को कम्पीट करेगी जो सिर्फ suv नाम से बिकती है। यहाँ पर आपको प्रैक्टिकलिटी मिलेगी और उन लोगों के लिए बहुत अच्छा ऑप्शन होगा जो कि बजट के साथ चल रहे हैं। कि बात वही है कि बजट में अभी कोई नाइन सीटर ऑप्शन नहीं है जिसमें आपको इतना कुछ मिल रहा हो। वहीं बात थार के लिए भी आती है कि अगर mahindra इसका फाइव डोर वर्जन लाए तो वो थ्री डोर से बहुत ज़्यादा बढ़िया हो जाएगा, काफ़ी लोग उसे लेना पसंद करेंगे और फैमिली के हिसाब से बहुत अच्छा ऑप्शन हो जाएगा। तो ये कुछ रहा कि हमने जो जाना कि bolero neo plus है वो अपने साथ क्या क्या लाने वाली है। पहली बात कि आधा मीटर लगभग गाड़ी लंबी हो जाएगी, जो लोग सेवन सीटर लेंगे उसको बड़ा बूट स्पेस मिलेगा, जो नाइन सीटर ऑप्शन की ओर जाएगा उसको ज़्यादा सीटिंग कैपेसिटी मिलेगी। बाकी जो स्कॉर्पियो एन है वो केवल सिक्स सीटर और सेवन सीटर ऑप्शन में आएगी, मतलब पूरी लग्जरी वाला फील आपको मिलेगा और जो इसका रगड करैक्टर है वो अभी भी बरकरार रहेगा, उसमें कोई डर नहीं है। तो ये कुछ रहा हमारी बोलेरो नियो के साथ। और अगर आप सेफ्टी की बात भी करेंगे तो बोलेरो नियो या फिर bolero neo plus या फिर mahindra की थार या फिर जो पुरानी वाली T U V three double O या फिर नई स्कॉर्पियो या फिर पुरानी स्कॉर्पियो, सब में वही जो mahindra की एक मैं कहूँ कि थर्ड जनरेशन की चैसी थी उसी का इस्तेमाल किया गया, उसी को अपडेट किया गया, उसी को एक्सटेंड किया गया। तो सेफ्टी में एक तरीके से मान सकते हैं कि इस गाड़ी को भी थ्री से लेके फोर स्टार की सेफ्टी रेटिंग मिलेगी। लेकिन एयरबैग के मामले में वही है कि केवल दो एयरबैग मिलेंगे, टॉप मॉडल ले लीजिए फिर भी। तो ये कुछ रहा सब कुछ। प्राइसिंग मैंने आपको बताई कि करीब दस से लेके बारह लाख के रेंज में ये आपको कॉस्ट करेगी। और इसमें अगर वेरिएंट वाइज भी देखेंगे ना तो दो वेरिएंट सामने आ रहे हैं, एक है इसका पी फोर वेरिएंट और एक है इसका पी टेन वेरिएंट। बाकी पी टेन वेरिएंट के साथ ये उम्मीद है कि इसमें आपको सब कुछ मिलेगा, वही मतलब मैं कहूँ कि नाइन सीटर का ऑप्शन भी मिल जाएगा, वही पावरफुल डीजल इंजन भी मिलेगा टू पॉइंट टू। लेकिन यह है कि आगे आगे देखते रहते हैं कि mahindra क्या क्या हमें ऑफिशियल अपडेट्स देते रहती है। बाकी मिलता है ऐसी और नई वीडियोस के साथ। आप भी हमें बता सकते हैं कि आपको स्कॉर्पियो लेना ज़्यादा वेल फॉर मनी लगेगा या फिर आप अभी भी bolero neo plus में ही अपने आप को सेटल डाउन कर लेंगे, क्योंकि मिलेगा वही परफॉर्मेंस। लेकिन यही बात है कि स्कॉर्पियो स्कॉर्पियो है और bolero neo plus उसी के लिए है जिसको थोड़ा बजट में और सेंसिबल और थोड़ा सा प्रैक्टिकल सोच के चलना है। लेकिन दोनों ही बहुत ज़्यादा सेगमेंट अपार्ट है, मतलब एक तरीके से mahindra सोच रहा है कि बजट भी आ जाए, परफॉर्मेंस भी आ जाए, लोगों को सब कुछ मिले, मतलब खुश रहे लोग। तो मिलता है ऐसी और नई वीडियोस के साथ, तब तक के लिए जय हिंद। आप अपनी राय हमें दे सकते हैं, चैनल को जरूर SUBSCRIBE कीजिए। तब तक के लिए गुड बाय।